तो दगड़ियों नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी को, आप सभी का स्वागत है पहाड़ी बौजी के get ready with me part 2 में। तो आज मेरे को जाना है कीर्तन मंडली में कीर्तन करने, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आपको भी जो है एक ट्यूटोरियल दे दूं तैयार होने का। तो आज हम फिर से तैयार होके दिखाएंगे आपको बढ़िया करके अच्छे से डिटेल में। तो सबसे पहले तो ये मुंड को बांध देते हैं, क्योंकि नहीं तो ये झिंगरा बड़ा परेशान करता है दगड़ियों बीच बीच में तैयार होते टाइम। इसको पहले सबसे पहले आप ज़रूर बांधें, ठीक है। तो आज अब हम सबसे पहले मैं अपना मुख धो के आई सुबेर सुबेर, वो मैंने जो है खारे से धुल दिया था। आज आप देख सकते हो कितनी चमचमाहट है। आपके घर में अगर खारा नहीं है तो आप जो है माटे से धुल सकते हो। ये देखो इतना चम बिल्कुल। तो अब हम दूसरा प्रोसेस करेंगे काजल लगाने का। तो काजल लगाने के लिए सबसे पहले हमको चाहिए होगी कोई सी भी एक्सपेंसिव काजल। तो मेरे पास ये देखो, मैं इतनी एक्सपेंसिव काजल यूज़ करती हूँ, ठीक है दगड़ियों। और आप भी जो है कोई सी भी यूज कर सकते हो। और अगर आपके पास में काजल नहीं है तो आप क्या कर सकते हो, तवे के नीचे जो मसला होता है उसको लगा सकते हो। तो आज मैं मसला नहीं लगाऊंगी, मैं ये लगाऊंगी। तो ये देखो, इसको पहले आप फिल करो, ऐसे ऐसे धीरे धीरे करना है, ऐसे एक आंखें पे, फिर आपको ये दूसरे आंखें पे भी लगाना है ऐसे। फिर ये मेरे को थोड़ा थोड़ा ही पसंद है, इसलिए मैंने थोड़ा थोड़ा ही लगाया। तो ये है। और अब दगड़ियों अब हम क्या करेंगे दूसरा, अब ये जो एब्रो है ना, एब्रो, इस एब्रो को काले करने के लिए हमको चाहिए होगा कुछ। तो मैंने तो अपना जमे की वो चुराई पॉलिश, इस पॉलिश से ऐसा करना ज़रूरी होता है बल। तो मैंने पॉलिश चुराई अपने जमे की, तो पॉलिश लगाएंगे अब हम थोड़े ये एक्सपेंसिव से ब्रुश से ऐसे ऐसे। ये देखो मेरे आईब्रो कितनी प्यारी लग रही है आप। तो थोड़ा दाढ़ी पे भी लगा देंगे, दाढ़ी मतलब ये थोड़ा अपर लिप बढ़ गए ना मेरे, तो इन पे भी लगा देंगे थोड़ा, क्योंकि मैं पार्लर के पास नहीं गई। तो अब हमारा तीसरा प्रोसेस है कि मुख पे कौन सा पाउडर यूज़ करें। तो आपको मैं बता दूं, मैं सबसे महंगा पाउडर यूज़ करती हूँ। ये देखिए इतना बड़ा डब्बा, तो ये है शक्ति भोग आटा। तो आप कोई सा भी आटा यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको ऐसे ऐसे थोड़ा थोड़ा, ज़्यादा नहीं लगाना है, थोड़ा सा टैप टैप करके थोड़ा सा गोरा चिताने के लिए अपने आप को। तो आपको एक वार्निंग ज़रूर दूंगी दगड़ियों की, इसको ना धोनी पे भी ज़रूर लगाएं ऐसे ऐसे, क्योंकि नहीं तो फिर मुखड़ा गोरा दिखता है और धोनी काली दिखती है। तो फिर आपको इसको लगाने के बाद इसको ऐसे धीरे धीरे जेंटली अप्रूव करना है, ऐसे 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 ऐसा नहीं रगड़ना है दगड़ियों, ठीक है। आराम आराम से करना है, ऐसे ऐसे मत रगड़ना है इसको, हाँ आराम आराम से। अब हम इसको करेंगे और यहाँ धोनी पे भी थोड़ा सा आराम से आराम से, ज़्यादा जोर से नहीं, ऐसे ऐसे, ठीक है। तो ये देखो कितना प्यारी लग रही हूँ मैं। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम पहनेंगे साड़ी। तो आज जो है मैं ये नीली साड़ी पहनने वाली हूँ। तो इसको जो है सबसे पहले हम इसको पहनने के लिए इसको पहनते हैं। ब्लाउज मैंने पहले से पहन रखा था, तो इसको पहले मैं पेटीकोट के अंदर डाल देती हूँ। फिर ये देखो, ये मेरा ये पल्लू आ गया है दगड़ियों। तो ये देखो, ये मेरी साड़ी कितनी सुंदर लग रही है। और अब मैंने इस पर थोड़ा सा यहाँ से ये भी छोड़ा है, क्योंकि कीर्तन में अगर जट जी आ गए तो ऐसे करने के लिए ठीक रहता है ना दगड़ियों। ऐसे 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 हम कर सकते हैं ऐसे। तो ये रहा मेरा फाइनल लुक। होप्स आप सभी को पसंद आया होगा। तो बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि बौजी भला आप इतने करली बाल हैं भला आपके और इतने स्मूथ बाल हैं, इन बालों का पीछे क्या राज है, तो कौन सा शैम्पू यूज़ करते हो। तो दगड़ियों में कोई ज़्यादा नहीं, मैं जो है हार्पिक यूज़ करती हूँ। और कंडीशनर के लिए जो है मैं ये बाथरूम क्लीनर लगा देती हूँ। तो इससे जो है मेरे बाल बहुत ज़्यादा स्मूथ रहते हैं। देख सकते हो आप कितने स्मूथ और कितने काले हैं। इन लटरों को आगे कर देंगे। तो ये मेरा फाइनल लुक है। आप ज़रूर बताना कमेंट में कि आपको कैसा लगा। अब मेरे को कीर्तन में जाने के लिए देर हो रही है, अब मैं वहाँ पर जाके, और दगड़ियों एक चीज़ तो छुटी गई, लिपस्टिक। तो लिपस्टिक किस चीज़ से लगाएंगे हम, अभी रुको। मैं लिपस्टिक के लिए मेरे पास, लिपस्टिक के लिए दगड़ियों मेरे पास में मेरा खुद का मतलब एक चीज़ है, ये जो है ये बाम है मेरे पास में। तो इसको हम थोड़ा थोड़ा लगा देंगे, ऐसा ऐसा करेंगे, फिर बस इतना ही लगाना है। इसको ज़्यादा लगाओगे तो आपके जो बांदरो डिबरे जैसे दिखेंगे आपके ओंठ, तो ऐसा नहीं करना है, ऐसा कर देना लास्ट में, ठीक है दगड़ियों। और एक और चीज़ मैं आपको बताना भूल गई, मैं जो है ये चूलू का तेल भी छपोड़ती हूँ, जिससे मेरे बाल बिल्कुल टाइट रहते हैं, बिल्कुल नहीं झड़ते मेरे बाल। तो चूलू का तेल मैंने हिमवास से मंगाया था। बाकी और सब तो मैंने आपको बता ही दिया। एक और चीज़ रह गई, लास्ट में ये ज़रूर करें, जो भी मेकअप आप करें उसको फिक्स रखने के लिए जो फिक्सर लगाना ज़रूरी होता है, तो मैं ये सैनिटाइज़र लगा दूंगी। इसको छिड़कने वाला नहीं है मेरे पास, तो इसको मैं हल्का हल्का ऐसे ऐसे लगा दूंगी, ठीक है दगड़ियों। तो चलो अब मैं चलती हूँ कीर्तन में। आप कमेंट में ज़रूर बताना आपको कैसा लगा। लाइक, सब्सक्राइब, फॉलो और शेयर ज़रूर करना। बाय।